देखिए, एक जनहित याचिका लगाई गई थी मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय में और उसका मेन मुद्दा ये था कि थर्ड लहर जो कोविड की एंटिसिपेटेड है या एप्रीहेंडेड है, उसको लेके उन्होंने अपने कुछ शंकाएँ जाहिर करनी थी और ये कहा था कि बाई इलेक्शंस को डेफर कर देना चाहिए चुनाव आयोग को जब तक थर्ड लहर की आशंका पूर्णतः समाप्त ना हो जाए। इस संबंध में माननीय उच्च न्यायालय के दिशा निर्देश के अनुसार हमने अपना जवाब फाइल किया था। आज माननीय उच्च न्यायालय ने ये याचिका खारिज की है और ये भी कहा है कि अनुच्छेद 324 भारतीय संविधान के अंतर्गत चुनाव आयोग बेस्ट सूटेड है। ये चुनाव आयोग को डिसाइड करना है कि कब चुनाव होने चाहिए, कब नहीं होने चाहिए। वे एक संवैधानिक संस्था है और उसको मालूम है कि कैसे चुनाव कराना है। इस संबंध में हमने भी अपनी तैयारियां कोर्ट के समक्ष रखी थी। ऑलरेडी ब्रॉड गाइडलाइंस चुनाव आयोग ने जारी कर दी हैं बाई इलेक्शंस को लेके। इस संबंध में हमने कोर्ट को यह भी अवगत कराया कि हमने पास्ट में एक प्रेस नोट जारी किया था जिसके अंतर्गत हमने खुद चुनाव को डेफर किया था जब तक बाई इलेक्शंस में, जब तक कि कोविड संबंधित चीज़ें रेगुलेटेड नहीं हो जाती हैं। इस संबंध में अभी चीफ सेक्रेटरीज ने भी से कंसल्ट किया गया था और मध्य प्रदेश के चीफ सेक्रेटरी से भी कंसल्ट किया गया और चुनाव आयोग को यह रिक्वेस्ट की गई कुछ चीफ सेक्रेटरीज द्वारा कि जब तक फेस्टिवल सीज़न समाप्त ना हो जाए और कुछ सर्कमस्टेंसेस को देखते हुए इस चुनाव को डेफर किया जाए। तो अभी चुनाव आयोग ने अपनी लेटेस्ट प्रेस रिलीज़ में इन चुनावों पर फैसला अभी डेफर किया है चीफ सेक्रेटरीज़ की एडवाइजरीज़ के फलस्वरूप। तो इस संबंध में याचिका को इस मुद्दे पे निराकृत तो नहीं कहेंगे, डिसमिस किया है। उसका कारण ये था कि कोर्ट चुनाव से रिलेटेड संबंधों में इस हस्तक्षेप नहीं कर सकता, क्योंकि 324 के अंतर्गत चुनाव आयोग एक संवैधानिक संस्था है और उसको पूरा स्वतंत्रता होनी चाहिए कि वह डिसाइड कर सके कि कब चुनाव होने हैं और कब नहीं।